जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सागर गुप्ता, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करने वाले हैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ फेब के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, CDS, NDA, CAPF, state PSC, कोई भी एग्जाम, तो ये सीरीज़ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। सो क्वेश्चन देख लेते हैं, who amongst the following has been conferred the Raja Ram Mohan Roy National Award। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए राजा राम मोहन ने-, रॉय नेशनल अवार्ड किस चीज़ के लिए दिया जाता है। तो ये दिया जाता है एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म, ठीक है, एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म में ये दिया जाता है, तो ये भी चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और इस बार का ये अवार्ड किसको दिया गया है, तो ये दिया है जर्नलिस्ट ए बी के प्रसाद, ठीक है, जर्नलिस्ट ए बी के प्रसाद, इनका पूरा नाम है एनी भवानी कोटेश्वरा प्रसाद। ये आप नाम याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है। अगर मैं आपसे बात करूं राजा राम मोहन, तो इनने स्थापना की थी ब्रह्मो समाज की, ठीक है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी, तो ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन रॉय के द्वारा। कब की थी? इन 1828 में, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। और अगर मैं आपसे बात करूं कि राजा राम मोहन रॉय को राजा का टाइटल किसके द्वारा दिया गया था, तो ये टाइटल दिया गया था अकबर टू के द्वारा, ठीक है। बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। और अगर मैं बात करूँ the press council of India क्या करता है, ये अवार्ड को प्रेजेंट करता है, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। तो और इसमें कुछ नहीं जानना है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रिसेंटली अभी एक रिपोर्ट लॉन्च हुई है, सेफ्टी ओवरसाइट ऑडिट प्रोग्राम, ठीक है, ये किसका है? International civil aviation organisation I C A O का, ठीक है। तो इसमें आपको ये बताना है कि भारत की रैंक क्या रही इंडियन एविएशन सेफ्टी में। जो सेफ्टी होती है एविएशन की, कि आप, आपकी जो प्लेन की क्या सेफ्टी है, एयरपोर्ट पे आप क्या सेफ्टीज प्रोवाइड करवा रहे हो, तो उसमें भारत कौन से नंबर पे रहा, तो भारत रहा फिफ्टी फिफ्थ नंबर पे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे ये पूछा जा सकता है रैंकिंग एंड इंडेक्स में, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और अगर आपसे मैं बात करूं कि टोटल, अ, इससे पहले की भारत की रैंक क्या थी, इससे पहले थी वन हंड्रेड ट्वेल्थ पे, ठीक है, तो काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट हुआ है, फिफ्टी फिफ्थ नंबर पे आ गया है भारत, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि आई सी ए ओ, आई सी ए ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who amongst the following has become the first women to be appointed as the chief justice of Gujarat high court. Gujarat high court की फर्स्ट वुमेन जस्टिस बन चुकी हैं, तो जिनका नाम क्या है? जिनका नाम है जस्टिस सोनिया जी गोकानी, ठीक है, जस्टिस सोनिया जी गोकानी। और अब भी मैंने आपको कुछ दो दिन पहले ही बताया था कि अब भी ये बताया था कि, अ, रिसेंटली 34 टोटल जो होती है सुप्रीम कोर्ट की वो भर चुकी है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और हाई कोर्ट की रिटायरमेंट एज कितनी होती है? वो होती है 62, सुप्रीम कोर्ट की होती है 65, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट करा आजमिया तो safe Arabic academy in which city, ठीक है, तो ये आपको बताना है कि कहाँ पे ये, ये अभी रिसेंटली इनॉग्रेट करा, तो ये इनॉग्रेट करा मुंबई में, और ये फोर्थ है शायद, ठीक है। पहले ये, पहले कहाँ पे बनी थी? पहले बनी थी ये, अ, दुबई में, ठीक है, पहले बनी थी दुबई में, और इससे पहले बनी थी दो दुबई में है शायद, और एक बनी थी सूरत में, ठीक है। तो सूरत में भी ये एक एकेडमी है और अब बन चुकी है कहाँ पे? फोर्थ नंबर पे मुंबई में, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि अल्जीमिया तुस सेफ अरेबिक एकेडमी रिसेंटली कहाँ पे इनॉग्रेट की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। मोदी जी ने इनॉग्रेट किए तो बेसिकली वैसे ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, और मुंबई में है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently the world government summit 2023 start हुई है, तो ये कौन सी सिटी में स्टार्ट हुई है ये आपको बताना है। तो recently the world government summit 2023 start हुई है दुबई में, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है, और इसकी थीम भी आपसे पूछी जा सकती है। इसकी थीम क्या है वो देख लेते हैं, शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट, ठीक है, शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। और अगर मैं आपसे बात करूं कि इसमें बहुत सारे सीईओज वगैरह ने पार्टिसिपेट करा, ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, बट दुबई में एक चीज़ अभी रिसेंटली और होने वाली है, ठीक है, क्या होने वाला है? वो होने वाली है कॉप 28 की सबमिट, ठीक है, कहाँ पे होगी? वो होगी दुबई में, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। और कॉप 27 कहाँ पे हुई थी? कॉप 27 आपको सबको पता है इजिप्ट में हुई थी, ठीक है, कॉप 27 इजिप्ट में हुई थी, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। कॉप 28 इस बार होस्ट करेगा दुबई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रिसेंटली उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च किया एक पोर्टल जिसका नाम है family ID, one family one identity, ठीक है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि कौन सी सरकार ने अभी ये लॉन्च किया वन फैमिली वन आइडेंटिटी, ठीक है। ये एक 12 डिजिट नंबर रहेगा, ठीक है, उससे ये आपको जो भी स्कीम्स होती हैं उसमें डायरेक्ट आपको हेल्प मिल पाएगी, ठीक है। इससे पहले ये सेम स्कीम लॉन्च की गई थी जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा लॉन्च की गई थी। उस स्कीम का नाम था क्या? पहचान पत्र, ठीक है, पहचान पत्र, आप ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये इसमें न कितने नंबर का था, वो था 8 डिजिट का, ठीक है, यूपी बड़ा स्टेट है तो इसमें ट्वेल्व डिजिट का दिया है, ठीक है। और इससे पहले एक और स्टेट ने की थी, इसकी शुरुआत की थी, वो नाम था हरियाणा, ठीक है। हरियाणा ने सबसे पहले स्टार्ट की थी इस टाइप की स्कीम, और उसमें इस क्या नाम था स्कीम का, परिवार पहचान पत्र, ठीक है, परिवार पहचान पत्र। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जैसे कि आपको पता है कि उत्तर प्रदेश ग्लोबल समिट यहाँ पे उत्तर प्रदेश में चल रही है, वो कहाँ पे चल रही है उत्तर प्रदेश में, तो वो चल रही है कहाँ पे, लखनऊ में, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं, कहाँ पे, लखनऊ में, ठीक है। मोदी जी ने इनॉग्रेट की थी, ये आप ध्यान रख सकते हो और इसमें कुछ ध्यान नहीं रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसा आप सबको पता है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ उस टाइम आई थी, बट मैं उस टाइम हॉस्पिटल में था तो मैं उस टाइम ये शेयर नहीं कर पाया था आपके साथ। भारत सरकार ने खोज की, ठीक है, लिथियम की। लिथियम इस अभी अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है अगर अपन बात करें लिथियम बैटरी बनाने में, ठीक है। और ये हर कंट्री मतलब चाहती है कि हमारे यहाँ लिथियम हो, लिथियम हमारे यहाँ मिला मिला जाए, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है लिथियम, ठीक है। एक अगर देश की अब प्रोग्रेस होना है तो, ठीक है। तो अब भी भारत सरकार को 5.9 मिलियन टन का लिथियम मिल चुका है। वो कहाँ पे मिला है, तो वो मिला है जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रियासी डिस्ट्रिक्ट में मिला है। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट बढ़ेगा, ठीक है, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है अब ये रियासी डिस्ट्रिक्ट, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूँ कि जैसा कि आपको पता होगा ये लिथियम ट्रायंगल के बारे में, ठीक है, भारत सरकार ने अभी अपनी एक टीम भेजी थी एक्सपीडिशन के लिए कि भाई आप अपने इंडिया में तो मिल नहीं रहा है लिथियम, तो आप थोड़ा है ना बाहर जाके ढूंढ के आओ, ठीक है। तो ये है लिथियम ट्रायंगल, इस इन कंट्री को बोला जाता है बोलीविया, अर्जेंटीना और चिले, ठीक है, अर्जेंटीना और चिले। तो भारत सरकार के एक्सपीडिशन की टीम गई तो उन्हें अर्जेंटीना में कुछ खास लिथियम नहीं मिला, बट थोड़ा सा उन्हें लिथियम मिला तो उसमें ही वो खुश हो गए थे, बट अब मिल चुका है खजाना और वो मिला है जम्मू एंड कश्मीर में। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Recently seen in news, INDIANARMY ने रिसेंटली अपना एक army goodwill school as a part of operation Sadbhavna, ठीक है। आपको पता होगा कि ऑपरेशन सद्भावना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है INDIANARMY के द्वारा। ये कब लॉन्च हुआ था? ये स्टार्ट हुआ था 1998 में, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती है Jammu and Kashmir and Ladakh affected area को, है ना। तो इसमें कौन सी जगह ये स्टार्ट हुआ? तो ये स्टार्ट हुआ लद्दाख में, ठीक है। लद्दाख में स्टार्ट हुआ, ऑपरेशन सद्भावना में ये स्टार्ट हुआ है, आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हो। अभी लद्दाख अगर मैं बात करूँ तो लद्दाख क्यों न्यूज़ में था, वो चीज़ देख लेते हैं अपन। जैसा आपको पता होगा याया यायासो लेक, ठीक है, याया यायासो लेक बना था क्या? First biodiversity heritage site of Ladakh, ठीक है, first biodiversity heritage site of Ladakh, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। Second important news, Nityanand committee, ठीक है, नित्यानंद कमेटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमेटी है। तो ये कमेटी काई के लिए बनाई गई थी? ये बनाई गई थी लद्दाख के वेलफेयर के लिए, ठीक है, लद्दाख के वेलफेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमेटी है। और क्या बताऊं आपको, रक्त से, रक्त से कार्पो, ठीक है, रक्त से कार्पो ये एक तरीका एप्रीकॉट है, ठीक है, ये एक तरीके का एप्रीकॉट है, इसको अभी रिसेंटली जीआई टैग से सम्मानित किया गया था, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हो। और, और क्या बताऊं, अच्छा भारत, भारत INDIANARMY ने अभी रिसेंटली एक एक्सरसाइज की, की थी जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था पर्वत प्रहार, ठीक है, पर्वत प्रहार। और ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी लद्दाख में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जो भी लद्दाख से इंपॉर्टेंट था मुझे याद था, मैंने आपसे डिस्कस कर लिया है, और आगे याद आएगा तो मैं बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली एक रिपोर्ट लॉन्च हुई जिसका नाम है वर्ल्ड ऑयल आउटलुक 2024, ठीक है, वर्ल्ड ऑयल आउटलुक 2024। तो ये आपको बताना है किसके द्वारा ये लॉन्च की गई, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च की गई। तो ये लॉन्च की गई ओपेक, ठीक है, ओपेक जिसका फुल फॉर्म है organisation of the petroleum exporting countries, ठीक है, ओपेक, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये कहाँ पे लॉन्च हुई, तो ये अभी रिसेंटली आपको पता होगा इंडिया एनर्जी वीक 2023 स्टार्ट हुआ था, कहाँ पे, बेंगलुरु में, ठीक है, ये वहीं पे ये रिपोर्ट को लॉन्च किया गया, ठीक है। तो ये मोदी जी ने ही इनॉग्रेट किया था इंडिया एनर्जी वीक 2023 बेंगलुरु में। और ये रिपोर्ट आपको याद रखनी है वर्ल्ड ऑयल आउटलुक 2024। इसने पता है क्या बोला, इसने बोला कि भारत और चाइना की जो टोटल जीडीपी हो जाएगी, ग्लोबल जीडीपी हो जाएगी, वो हो जाएगी 37%, ठीक है। इन दोनों की मिला के अगर अपन बात करें, इंडिया और चाइना की जो टोटल जीडीपी हो जाएगी वो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड की 37% जीडीपी हो जाएगी। इस रिपोर्ट ने कहा है, मैंने नहीं कहा, ठीक है। और अगर मैं आपसे बात करूं कि ओपेक, ठीक है, अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, इतना सारा मैंने बता दिया, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है, ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ पे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसका इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का ही बता सकते हो तो बता देना, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का तो पता ही है, इसकी अभी रिसेंटली एक मीटिंग होगी डेविस डेवॉस में, है ना, तो ये आप अगर बताना चाहते हो तो बता देना सबके हेडक्वार्टर, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडिया ने होस्ट करी ninth Asian minister energy round table in association with the International Energy Forum, ठीक है, in which of the following countries, कौन, कौन सी सिटी में ये होस्ट की गई? तो ये होस्ट की गई, अब तो मैं थक चुका हूँ बता बता के, ये होस्ट की गई बेंगलुरु में, ठीक है। अगर जैसा कि जनवरी में आपको पता है, जनवरी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था केरला, ठीक है। अब फेब में क्या हो चुका है, फेब में कुछ भी होस्ट हो रहा है वो हो रहा है बेंगलुरु में, ठीक है, बेंगलुरु में। जैसे कि आपको पता है इंडिया एनर्जी वीक, ठीक है, कहाँ पे होस्ट किया था? बेंगलुरु में। एरो इंडिया शो बेंगलुरु में, ठीक है। यूथ कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुई थी? बेंगलुरु में। तो जो भी इम्पोर्टेंट अगर चीज़ हो रही है वो कहाँ पे हो रही है? होस्ट बेंगलुरु के द्वारा, ठीक है। तो ये मजाक कर रहा हूँ, आप डायरेक्ट बेंगलुरु मत लगा देना, जो जो मैंने चीज़ें बताई हैं सिर्फ उनका ही बेंगलुरु लगाएंगे अपन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who amongst the following has become the first Indian, ठीक है, ये बन चुके हैं पहले भारतीय जिनने जीता है रोड टू यूएफसी, ठीक है। ये काफ़ी टफ फाइट होती है, ठीक है, काफ़ी टफ फाइट होती है, आप देख सकते हैं रोड टू यूएफसी, और ये इनने जीत चुके हैं। तो ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी लास वेगास में, ठीक है, लास वेगास यूएसए में हुई थी। और जैसा कि मैं आपको बताऊं कि ये हैं बीएसएफ ऑफिसर के सन जिनका नाम है अंशुल जुबली, ठीक है। खून में ही इनके वो दौड़ रहा है तो यार इनको क्या ही मतलब करना है, ठीक है। बीएसएफ के ऑफिसर के सन है जिनका नाम है अंशुल जुबली, और ये बने फर्स्ट इंडियन जिनने जीती है रोड टू यूएफसी फाइनल, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये फर्स्ट इंडियन बने इसलिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Pulses Day is celebrated on which of the following days every year. World Pulses Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो वर्ल्ड पल्सेस डे सेलिब्रेट किया जाता है टेंथ ऑफ FEBRUARY को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा भी गया है। इसकी थीम आपको ध्यान रखना है, pulses for a sustainable future, ठीक है, pulses for a sustainable future यह थीम है इस बार की, और ये सेलिब्रेट किया जाता है टेंथ ऑफ FEBRUARY को to spread awareness about the nutritional and environmental benefits of pulses, ठीक है। जैसा कि आप सबको ही पता होगा कि क्या-क्या बेनिफिट्स हैं पल्सेस के, बट ये सेलिब्रेट किया जाता है टेंथ ऑफ FEBRUARY को, तो आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली गूगल ने सेलिब्रेट किया one twenty birth anniversary of P K Rosy. पहले तो मैं आपको बता दूं पी के रोसी कौन थी, तो ये फर्स्ट फीमेल लीड थी मलयालम सिनेमा की, ठीक है, फर्स्ट फीमेल लीड थी मलयालम सिनेमा की, तो इनको इसलिए इनका एक डूडल आया, ठीक है, ये गूगल डूडल आया। तो ये कौन थी? तो जैसा कि आपको पता चल चुका है ये मलयालम सिनेमा से रिलेटेड थी। और अभी रिसेंटली एक और डूडल आया था जिनका नाम था के डी जाधव, ठीक है, के डी जाधव। के डी जाधव कौन थे? इनने जीता था भाई अपना first independent Olympic medal, first independent First independent Olympic medal. तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। और गूगल ने रिसेंटली अब भी अपना एआई स्टार्ट किया है, आपको सबको पता ही लग चुका होगा, मैंने आपको बताया था, ठीक है, चैट जीपीटी को टक्कर देने के लिए, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है बार्ड, ठीक है। ये एआई सर्विसेज है गूगल की, तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि recently Indian Space Research Organisation ISRO, जिसने अभी रिसेंटली लॉन्च करी S S L V D two, ठीक है, ये सक्सेसफुली लॉन्च हुई है, ठीक है। एस एस एल वी पहले भी लॉन्च हुई थी बट वो शायद सक्सेसफुली लॉन्च नहीं हुई थी, इस बार ये सेकंड वाली में सक्सेसफुली लॉन्च हुई है। इसकी पेलोड कैपेसिटी कितनी है, इसकी पेलोड कैपेसिटी है 500 किलो, ठीक है। और एक चीज़ और बताता हूँ मैं, ये कहाँ तक जा सकती है, ये जा सकती है 500 किलोमीटर तक, ठीक है, मतलब ये जा सकती है लोअर अर्थ ऑर्बिट तक, ठीक है, लोअर अर्थ ऑर्बिट तक ये जा सकती है। तो इसने भाई ये क्या-क्या लेके गया एस एस एल वी, ठीक है, एस एस एल वी तीन चीज़ लेके गया, वो अपन डिस्कस कर लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका नाम है, पहले तो देख लेते हैं क्या लेके गया, एक लेके गया आज़ादी सेट, ठीक है, आज़ादी सेट, आज़ादी सेट टू, ठीक है, ये किसके द्वारा ये बनाई गई थी, तो ये बनाई गई थी स्पेस किड्स इंडिया के द्वारा, ठीक है, स्पेस किड इंडिया के द्वारा ये बनाई गई थी। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये आज़ाद, आज़ादी सेट टू, एक तो ये हो गई, और क्या लेके गया ई ओ एस सेवन, ठीक है, ई ओ एस सेवन ये रिमोट, रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है, ठीक है, ये इसमें अपना इसकी पेलोड मॉनिटरिंग पेलोड कितना था, 450 सर्कुलर ऑर्बिट तक ये लेके गया, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपसे ये पूछा जाएगा कि भाई ये जो जेनुस, जेनुस वन, जेनुस वन जो ये सैटेलाइट को ये लेके गया, ठीक है, स्मार्ट सैटेलाइट, ठीक है, इसको ये कौन सी कंट्री की थी, ठीक है, आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा, तो ये थी भाई यूएसए की, ठीक है, ये यूएसए ने इनके साथ भेज दी थी, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेनुस वन कहाँ की है, ये है यूएसए की, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और इसमें तो और कुछ नहीं जानना है, जो इसरो के चेयरमैन है वो आप सबको पता होगा, एस सोमनाथ जी हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया Uttar Pradesh global investor summit 2023, तो ये कौन से सिटी में इनॉग्रेट किया, तो ये इनॉग्रेट किया लखनऊ में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इससे काफ़ी ज़्यादा यूपी को एक इन्वेस्टमेंट मिलेगा, अच्छा इन्वेस्टमेंट मिलेगा, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। कहाँ पे किया है, ये किया है लखनऊ में। और रिसेंटली अभी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम कौन होस्ट करने वाला है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, तो ये होस्ट करेगा यूपी। और आरोही स्कीम, ठीक है, आरोहिणी स्कीम, आरोहिणी स्कीम ये किसकी है भाई? ये भी है यूपी की, और इसमें समग्र शिक्षा अभियान को बढ़ावा दिया जाएगा, ठीक है, समग्र शिक्षा अभियान को। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं, बाकी यूपी से अपन इतना डीप में नहीं जाएंगे, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Recently union minister Ashwini Vaishnaw ने इनॉग्रेट करा नेशनल फिलेटिक एग्जीबिशन। पहले तो मैं आपको बताता हूँ फिलेटिक एग्जीबिशन क्या होता है। फिलेटिक मतलब होता है कि आप स्टैम्प्स को कलेक्ट करते हो, ठीक है, आपको एक जज्बा होता है स्टैम्प्स को कलेक्ट करने का, तो उसको बोलते हैं कलेक्शन ऑफ स्टैम्प्स, जो फिलेटिक है ना उसे बोला जाता है। तो ये एम एमरी टेप्स नाम से इसको दिया गया। तो ये कहाँ पे इसको होस्ट किया गया, कौन सी सिटी में इसको होस्ट किया गया, तो इसको किया गया न्यू दिल्ली प्रगति मैदान, ठीक है। प्रगति मैदान तो आपको याद ही होगा, बहुत सारे इवेंट्स यहाँ पे होस्ट किए जाते हैं। अपन थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं किसके द्वारा होस्ट किया गया। तो ये होस्ट किया गया डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट किसके अंडर आता है, तो वो आता है किसके अंडर, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के। और इसके मिनिस्टर कौन है, इसके मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव, ठीक है, अश्विनी वैष्णव। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और आपको क्या बताऊं मैं, अच्छा पोस्ट से मुझे एक चीज़ याद आई कि इंडिया अब भी लीड कर रहा है काय में, ए पी पी यू, ठीक है, ए पी पी यू अब भी रिसेंटली इंडिया इसका चेयरमैन है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है, इसका फुल फॉर्म है Asian Pacific, Asian Pacific postal union, ठीक है, एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन। इसका हेडक्वार्टर आपको पता होना चाहिए, इसका हेडक्वार्टर है बैंकॉक में, ठीक है, बैंकॉक में इसका हेडक्वार्टर है। और इस, इसको रिप्रेजेंट कौन कर रहे हैं, इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं विनय प्रकाश सिंह, ठीक है, विनय प्रकाश सिंह, ये नाम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बैंकॉक में, ठीक है, याद रखना बैंकॉक में हेडक्वार्टर है इसका, तो अब आप नहीं भूलोगे शायद। और अभी रिसेंटली डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने एक चीज़ और लॉन्च की थी जिसका नाम था डीओपी डाक, डाक कर्मयोगी, ठीक है, डाक कम कर्मयोगी, कर्मयोगी इस टाइप का था, है ना। तो ये डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने ये लॉन्च की थी। और इंडिया का फर्स्ट, इंडिया का फर्स्ट थ्री डी प्रिंटिंग, ठीक है, इंडिया का first three D printing post office कहाँ पे लॉन्च हुआ था, तो ये हुआ था बेंगलुरु में, ठीक है, वापिस आ गया बेंगलुरु, आई तो ये आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली रियल मैड्रिड ने जीत चुका है FIFA world cup 2022, it was held in which country? तो ये कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था कहाँ पे, मोरक्को में, ठीक है, मोरक्को में हुआ था। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इसने हराया किसको, सऊदी अरेबिया का एक क्लब है अल हिलाल, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently cyclone Gabrielle has made landfall in which of the following countries. काफ़ी ज़्यादा इसने प्रॉब्लम क्रिएट करी, अगर साइक्लोन आता है तो बेसिकली होता ही ये सारी चीज़ें डिस्टर्ब होती है। तो ये कौन सी कंट्री में आया था आपसे पूछा जा सकता है, तो ये आया था न्यूजीलैंड में, ठीक है। न्यूजीलैंड जिसके अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर कौन अपॉइंट हुए हैं, तो वो हुए क्रिस हैपकिंस, ठीक है। क्रिस हैपकिंस जिन, जिसने जकीडा आर्डन ने अभी रिसेंटली अपना जो अनाउंस कर दिया था, रेजिग्नेशन अनाउंस कर दिया था, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So quiz of the day आपके लिए, who won the sixty fifth Grammy award for the best immersive audio album for the album Divine Tides, ठीक है। इनको तीन बार ये जीत चुके हैं ग्रैमी अवार्ड, ये थर्ड टाइम था। तो कौन है? माइकल बबल, समारा जो, रॉबर्ट ग्लेस्पर, रिक्की केज, ठीक है। ये भारतीय हैं, आपको पता होगा, आपको नाम कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। नेक्स्ट क्विज देखते हैं। सो नेक्स्ट क्विज है, dash become the first civic body to launch green bonds, ठीक है। अपन ने ये डिस्कस किया था ग्रीन बॉन्ड्स के बारे में, भोपाल, कर्नाटका, इंदौर, भुवनेश्वर। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर अभी तक आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो please follow us on Instagram, and for daily updates you can follow us also on Telegram channel. This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।